Hey everyone, this is Akshay, welcome to our channel snake saver family. तो आज का ये वीडियो हमारी snake information special series का तीसरा एपिसोड होने वाला है, जो कि कम्प्लीटली होने वाला है common Indian krait के ऊपर। अगर आपको कोई क्रेट का रेस्क्यू देखना है तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, जो कि हमने रेस्क्यू किया हुआ है। तो टाइम वेस्ट न करते हुए
चलिए शुरू करते हैं।
पॉइंट नंबर वन, नेम। तो इसे इंग्लिश में common Indian krait के नाम से जाना जाता है, गुजराती में यहाँ इसे काड़ोतरो के नाम से जाना जाता है, हिंदी में इसे करैत के नाम से जाना जाता है और इसका साइंटिफिक नेम है Bungarus caeruleus. Point number two, identification. तो इसका आइडेंटिफिकेशन करना काफ़ी सिंपल होता है और ये सांप पूरा ही ब्लैक होता है, नीचे से वाइट होता है और इसके बॉडी के ऊपर वाइट लाइंस आपको आसानी से देखने के लिए मिल जाएगी। ये वाइट लाइंस कुछ पैटर्न में होंगी, यानी कि दो वाइट लाइन पास होगी, उसके बाद थोड़ी गैप होगी, उसके बाद दूसरी दो लाइंस होगी। ये पहचानना काफ़ी सिंपल है, लेकिन इसे पहचानने में जब गलती हमें तब हो जाती है क्योंकि हमारे पास ऐसे दो या तीन स्नेक हो, यानी कि तीन स्नेक हो एक जैसे। अगर आप ती-, इन तीनों स्नेकों को साइड बाय साइड देखेंगे तो आपको पता चले जाएगा। वैसे इसमें से एक स्नेक है वो वुल्फ स्नेक है, एक है वो क्रेट है और एक है वो येलो स्पॉटेड वुल्फ स्नेक है। दोनों ही वुल्फ स्नेक है, लेकिन, अ, एक है वो कॉमन वुल्फ स्नेक है और दूसरा येलो स्पॉटेड वुल्फ स्नेक है। वैसे कॉमन वुल्फ स्नेक काफ़ी सिमिलर दिखता है, लेकिन उसका ब्राउन कलर वो उसे आसानी से अलग कर सकता है। लेकिन अगर हम इस सांप को रात में देखेंगे तो हमें ये ब्लैक ही लगेगा। दूसरा है येलो स्पॉटेड वुल्फ स्नेक। ये काफ़ी हद तक क्रेट से मिलता है, इसका मुंह की पैटर्न, इसकी बॉडी के पैटर्न सब कुछ क्रेट से मिलता है, लेकिन ये अपने येलो स्पॉट के कारण ही अलग होता है। इन ये दोनों सांप नॉन वेनमस होते हैं और ये अकेला सांप ही वेनमस होता है। पॉइंट नंबर थ्री, हैबिटेट। तो ये सांप ज़्यादातर आपको इंसानों के आसपास ही देखने को मिलेगा और दूसरा ये घने जंगलों में देखने को मिल सकता है। ये गर्म प्रदेश में ये सांप काफ़ी कम देखने के लिए मिलता है। पॉइंट नंबर फोर, फूड। तो ये ज़्यादातर हर सांप की तरह ही चूहे, मेंढक हो या फिर छोटे बर्ड्स खाता है। अ, ये सांप काफ़ी बड़ा हो तब ये कई बार छोटे सांपों को भी खा जाता है। पॉइंट नंबर फाइव, विनम, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अंदर भी न्यूरोटॉक्सिक नाम का विनम देखने को मिलता है, लेकिन इसका विनम इतना खतरनाक होता है कि ये कोबरा के मुताबिक पाँच गुना होता है, यानी कि कोबरा का फाइव एम एल, अ, विनम और इसका एक एम एल विनम दोनों ही सेम इफेक्ट करता है ह्यूमन बॉडी में। तो इसका विनम इंसान के लिए काफ़ी खतरनाक होता है। Point number six, if it bite. अगर ये सांप आपको काट ले तो आपको क्या करना चाहिए? तो हर सांप की तरह अगर ये सांप आपको काट लेता है तुरंत ही अपने नज़दीकी सरकारी अस्पताल में जाइए। और एक बात आप कर सकते हैं कि होम्योपैथी की नाजा 200 नाम की एक मेडिसिन आती है जो हम हमारे पास खुद भी रखते हैं, इसीलिए आपको प्रीफर कर रहे हैं। और ये बाई ये दवा इसलिए है क्योंकि अगर, अ, कोई सांप हमको काट लेता है तो अब हमारे पास ये प्राइमरी इलाज है जिससे सांप का फै-, जहर फैलना बंद हो जाएगा और इससे आपको काफ़ी ज़्यादा रिकवर भी, रिकवरी भी मिल जाएगी। वैसे ये दवा लेने के लिए एक स्पेशल रीत होती है, अगर आपको वो रीत भी जाननी है तो आप हमें कमेंट में बताइए, हमें उसके ऊपर एक स्पेशल, अ, इन्फॉर्मेशन वाला वीडियो बनाएंगे।
वो वो वीडियो स्पेशल स्नेक बाइट के ऊपर होगा कि अगर स्नेक बाइट होता है तब से लेके आपको कब तक वो रिकवरी हो जाए तब तक आपको क्या क्या करना है, उसके बारे में हम स्पेशल वीडियो बनाने वाले हैं, अगर आप चाहते हैं तो। अदरवाइज़ आप स्नेक बाइट होने पर तुरंत ही अपने नज़दीकी सरकारी अस्पताल में तुरंत चले जाएँ। पॉइंट नंबर सेवन, स्पेशलिटी। तो हर सांप की एक स्पेशलिटी होती है, वैसे ही इस सांप में दो स्पेशलिटी है। पहली कि ये सांप निशाचर है, यानी कि ये रात को ही निकलता है। हमें भी कई बार ये स्नेक रेस्क्यू का कॉल आता है तो हमें क्रेट ज़्यादातर सुबह मिलता है या फिर रात को लेट मिलता है। हमें कई बार दो दो तीन तीन बजे तक रेस्क्यू का कॉल आता है, तब वो सांप क्रेट ही होता है और वो रात को हमें कई बार घर के अंदर अपने खुराक की शोध में मिल जाता है। दूसरी इसकी स्पेशलिटी है कि जब इंसान सो रहा होता है तब ये सांप अगर साइड में से निकलता है, इंसान का हाथ लग जाता है, तो ये सांप तुरंत ही काटने के लिए आतुर होता है, यानी कि common Indian krait इंसान को जल्दी से ही काट लेता है। और तो ये सांप आप बोल सकते हैं कि एक तरह से काफ़ी जुनूनी होता है और वो सामने से भी काटने के लिए आता है। कई बार हम जब स्नेक रेस्क्यू करते हैं तब हमने देखा है कि ये सांप सामने से काटने के लिए आता है। हमें कई बार ये रिलीज़ करते वक्त भी ये सांप कई बार हमारा सामना करने लगता है, जो कि अपने बचाव के लिए करता है। पॉइंट नंबर एट, मिथ। तो इस सांप के बारे में ज़्यादातर कोई मिथ हमें नहीं मालूम है या फिर इस सांप के बारे में कोई मिथ है ही नहीं। सिर्फ एक मिथ या फिर एक मिसअंडरस्टैंडिंग बोल सकते हैं इस सांप के बारे में है कि इस सांप को लोग यहाँ गुजराती में हमारे लोकल लैंग्वेज में सापण के नाम से जानते हैं। और जो कोबरा होता है उसे नाग या सांप कहते हैं और ये है उसे वो सापण कहते हैं। ये लोग इसे काफ़ी जहरीला मानते हैं और इसे तुरंत मार डालते हैं देखते ही। वैसे उनकी एक बात सही है कि ये काफ़ी जहरीला होता है, लेकिन दूसरी बात काफ़ी गलत है कि इसे मार देना चाहिए। अगर हमारे घर में भी कोई एक बंदा ख़राब हो या फिर कोई एक इंसान ख़राब हो तो क्या हम उसे मार डालते हैं या फिर उससे दूर रहते हैं या फिर हम उसे हम उसे सुधारने की कोशिश करते हैं। वैसे ही अगर आपके घर के आसपास भी ये सांप दिखता है तो उसे मारिए मत। सांप जहरीला है, वो उसकी गलती नहीं है, भगवान ने उसे ऐसा बनाई है या फिर नेचर ने उसे ऐसा बनाया है। तो ऐसा कोई सांप आपको दिखता है तो आप हो सके उसे दूरी बना के रखिए, हो सके किसी रेस्क्यू को कॉल कीजिए या हो सके आप ही उसे दूर करने की कोशिश कीजिए, ना कि उसे मारने का सोचिए। बस तो हमारे पास जितनी भी इस, इस स्नेक के बारे में इन्फॉर्मेशन थी हमने आपको दी है। अगर हमसे कोई इन्फॉर्मेशन रह गई हो तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। अगर आपको नेक्स्ट कौन सा सांप चाहिए, वैसे नेक्स्ट सांप हम अजगर के ऊपर बनाने वाले हैं जो कि इंडियन रॉक पाइथन है, तो हम अजगर के ऊपर एक स्पेशल वीडियो बनाने वाले हैं। अगर आपको और कोई स्नेक के बारे में वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम नेक्स्ट से नेक्स्ट वाले वीडियो में वो सांप को लेंगे। बस तो ये था आज की वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिए। ऐसे ही मोर वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.